हाय दोस्त, आज हम बात करने वाले हैं upstox me demat account kaise खोलें। देखो यार, अगर आप upstox me demat account खोलना चाहते हो तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हो। इस वीडियो में आपको डिटेल में समझाने वाला हूं कि upstox में आप demat account kaise खोलोगे, पूरा प्रोसेस आपको बताऊंगा। देखो, demat account खोलने के लिए आपके पास तीन चीज़ होना चाहिए। पहला आधार कार्ड, दूसरा पैन कार्ड और तीसरा आपके पास बैंक अकाउंट होना चाहिए। तो ये तीनों चीज़ अपने पास आप रख लीजिए और चलो यार वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे आप demat account upstox में खोल सकते हो।
अब देखो दोस्त, upstox me demat account खोलने के लिए सबसे पहले आपको upstox एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। तो upstox एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। लिंक पर आप जैसे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ बोलेगा अपना मोबाइल नंबर आप इंटर करिए, तो अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर आप डाल देना। उसके नीचे आपको दिख जाएगा ओपन free Demate account, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आपको डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
अब इस तरह से इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा। यहाँ बोल रहा है ऐड योर ईमेल एड्रेस, तो यहाँ पर आपको एक ईमेल आईडी देना होगा। नीचे लिखा है कंटिन्यू विथ ईमेल, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू विथ गूगल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल में जितना जीमेल आईडी होगा सब दिखाई देगा। आप जिस जीमेल आईडी से demat account खोलना चाहते हैं उस जीमेल आईडी को आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
उसके बाद यहाँ आपसे पूछा जाएगा your trading experience, trading में आपको कितना एक्सपीरियंस है यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लीजिए। एक साल का एक्सपीरियंस है, दो साल का एक्सपीरियंस है, पाँच साल, जितना एक्सपीरियंस है उसको आप सिलेक्ट कर लीजिए। फिर नीचे आपको दिख जाएगा योर एनुअल इनकम, आप सालाना कितना पैसा कमाते हो, तो यहाँ पे क्लिक करके आप सिलेक्ट कर सकते हो। आप एक लाख सालाना कमाते हो या फिर एक लाख से पाँच लाख, जितना आप कमाते हो उसको यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा योर ऑक्यूपेशन, आप क्या करते हो, आप स्टूडेंट हो या फिर आप सरकारी जॉब करते हो या फिर प्राइवेट जॉब करते हो या फिर आप बिजनेसमैन हो, जो भी आप हो उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ आपका जेंडर पूछा जाएगा, आप मेल हो या फीमेल हो। उसके बाद यहाँ नीचे पूछा जाएगा आप सिंगल हो या फिर आप मैरिड हो, ये सब आप सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पर बोल रहा है declaration for your Upstox account, तो यहाँ पर आपको चारों को टिक कर देना है और नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ बोल रहा है योर सिग्नेचर इज रिक्वायर्ड, तो यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर करना होगा। नीचे ड्रॉ सिग्नेचर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना नाम लिख देना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर नाम गलत हो गया है तो आप इरेज ऑल पे क्लिक करके नाम इरेज भी कर सकते हैं, लेकिन हमारा सही है तो हम कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद बोल रहा है इंटर योर पिन, तो यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना होगा। आप पैन कार्ड ले लीजिए, उसमें आगे नंबर लिखा होगा तो वो नंबर यहाँ पर आपको डाल देना है और नीचे आपको डाल देना है date of birth. PAN card में डेट ऑफ बर्थ लिखा होगा तो डेट ऑफ बर्थ आपको नीचे डाल देना है। उसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब देखो दोस्त, यहाँ पर बोल रहा है where do you want to start, आप कहाँ से स्टार्ट करना चाहते हैं। आप बिगिनर से स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अगर आप ट्रेडर से स्टार्ट करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। आप बिगिनर से स्टार्ट करेंगे क्योंकि आप नए हो तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब आपको सबसे ऊपर दिखाई देगा कंटिन्यू का ऑप्शन, यहाँ पे देख सकते हैं, तो कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे फिर यहाँ पे इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कंप्लीट योर केवाईसी, यहाँ पर आपको पूरा केवाईसी करना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज बिल्कुल जीरो रुपया लगेगा, अकाउंट खोलने का भी चार्ज जीरो रुपया है और यहाँ पर म्यूचुअल फंड, आईपीओ ये सब Treding का भी यहाँ पर जीरो रुपया फीस है, ठीक, एक भी रुपया नहीं लगेगा, सब फ्री में होगा, यानी फ्री में अकाउंट खुलने वाला है। अब यहाँ पर करना क्या है, नीचे आपको दिखेगा कंप्लीट योर केवाईसी, इस पर आपको क्लिक करना है। कंप्लीट योर केवाईसी पे क्लिक करेंगे फिर इस तरह से लोडिंग लेगा। अब यहाँ पर बोल रहा है कि अब दोबारा अपना पैन कार्ड इंटर करो, क्योंकि स्टार्टिंग में हमने एक बार इंटर किया था, फिर से यहाँ पर पैन कार्ड इंटर करना है और यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ इंटर करना है जो पैन कार्ड में है, तो वो सब फिल कर लेना है। उसके बाद यहाँ कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपका पूरा एड्रेस दिखा देगा, तो सब कुछ अगर सही है तो नीचे आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ परमिशन ले रहा है तो आपको will using the app पे क्लिक करना है, फिर से आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपना फेस अपलोड करना है। अगर आप चश्मा लगाए हैं तो चश्मा आप उतार दीजिए, टोपी लगाए हैं तो आप टोपी उतार दीजिए। यहाँ पर सब कुछ बताता है कि किस तरह से आपको फ़ोटो यहाँ पे क्लिक करना है। कैमरा अपने सामने कर लेना, मोबाइल अपने सामने कर लेना, जैसे मैं यहाँ पर लेने वाला हूँ फ़ोटो उसी तरह से आपको फ़ोटो लेना है। नीचे आपको टेक अ फ़ोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे खुल जाएगा। उसके बाद कैमरे पे दबा के ये फ़ोटो कैप्चर कर लेना है। उसके बाद ये लोडिंग लेगा। अब फ़ोटो जैसे ही अपलोड हो जाएगा उसके बाद इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पर बोल रहा है कि अपना बैंक अकाउंट आप लिंक करिए, तो यहाँ पर आप यूपीआई के ज़रिए भी आप लिंक कर सकते हो। अगर आपको ऐड, ऐड डिटेल मैनुअली करना है तो आप इस पर क्लिक करके सेकंड वाले पे क्लिक करके आप पूरा अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड ये सब फिल करके आप अकाउंट ऐड कर सकते हो, ठीक। तो हम क्या करते हैं, यूपीआई के जरिए यहाँ पे कर लेते हैं, जल्दी होगा, यहाँ पे लिखा भी है फास्टर, तो हम इस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक रहने देना है। फिर नीचे आपको कंटिन्यू सिक्योरली विथ यूपीआई पर आपको क्लिक करना है।
उसके बाद आपके मोबाइल में जो भी पेमेंट ऐप होगा वो आपको दिखाई देगा, फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम जो भी है, जिससे भी आप मतलब यहाँ पे लिंक करना चाहते हैं बस उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो मैं फ़ोन पे पे यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक कर दिया। अब उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना होता है। अब यहाँ पर एक रुपये सेंड करना होगा तभी हमारा अकाउंट कंफर्म होगा, ठीक। तो हम यहाँ पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके एक रुपये सेंड कर देते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हो एक रुपया मेरे अकाउंट से यहाँ पर कट गया और यहाँ पे सक्सेसफुल होके अब दूसरा इंटरफेस यहाँ पर खुल गया है। अब यहाँ पर आपको नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक। नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ बोलेगा फ्यूचर एंड ऑप्शन Treding. अगर यहाँ पर आप फ्यूचर एंड ऑप्शन Treding भी करना चाहते हो तो इस पर आप टिक कर सकते हो, लेकिन अभी इसको रहने दो, इसको हम बाद में भी एक्टिवेट कर सकते हैं, ठीक। अभी हम पहले अपना अकाउंट ओपन कर लेते हैं, तो ऐसे ही रहने देना है, जो ये पहला वाला है इसको टिक रहने देना है, ठीक। उसके बाद नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ बोल रहा है कि आप नॉमिनी ऐड करना चाहते हो कि नहीं। देखो नॉमिनी इसलिए ऐड किया जाता है ताकि जो आप इसमें पैसा इन्वेस्ट करोगे, म्यूचुअल फंड हो गया या फिर share market में जहाँ भी पैसा आप इन्वेस्ट करोगे, आ, अगर कुछ भी मतलब जो बंदा इन्वेस्ट कर रहा है जिसके नाम पर ये demat account खुल रहा है, अगर उस बंदे के साथ कोई भी दिक्कत होता है तो जो आप पैसा इन्वेस्ट किए हो ना वो नॉमिनी को पैसा मिल जाता है, ठीक। तो इस वजह से यहाँ पे नॉमिनी ऐड किया जाता है। भगवान ना करे ऐसा किसी के साथ भी हो, लेकिन इसीलिए नॉमिनी ऐड किया जाता है। अभी हम क्या करते हैं, ऐड लेटर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको स्किप कर देते हैं। हम बाद में नॉमिनी ऐड कर सकते हैं, पहले अकाउंट खोल लेंगे, उसके बाद हमें ऑप्शन मिलता है नॉमिनी ऐड करने का, हम वहाँ से नॉमिनी ऐड कर लेंगे। पहले हम Treding स्टार्ट तो करें, ठीक। तो हमें ऐड लेटर पर क्लिक करके इसको स्किप कर देना है, हम बाद में भी ऐड कर देंगे। अब देखो दोस्त यहाँ पर इंटरफेस आ गया, final step verify your application with Aadhaar. Aadhaar समेत मतलब पूरा वेरीफाई करना होगा और ये फाइनल स्टेप है, ठीक। यहाँ पर जितना भी आप यहाँ पर सब कुछ ऐड किए हो ना, यहाँ देखो लिखा भी है व्यू your complete application, यहाँ पर क्लिक करके आप पूरा देख सकते हो जितना भी आपने ऐड किया है। तो यहाँ पर साइन एप्लीकेशन पर हमें क्लिक करना है। इस पर हम जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे लोडिंग लेगा और अब अगला इंटरफेस खुलेगा जो लास्ट स्टेप है, ठीक। अब देखो दोस्त यहाँ पे आधार कार्ड का जो नाम आपका होगा वो नाम यहाँ पर आपको दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एन एस डी एल दिख जाएगा, तो इसको यही रहने देना है। यहाँ पर आपको टिक करना है, ठीक। यहाँ पर आपको टिक कर देना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। टिक करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है बस। उसके बाद यहाँ पर आपको टिक करना है और यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड नंबर इंटर करके सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब देखो दोस्त ओटीपी आ गया, ओटीपी हमें यहाँ पर फिल कर देना है, ठीक। इंटर ओटीपी यहाँ जहाँ दिख रहा है यहाँ पर हमें ओटीपी डाल देना है, ठीक। तो यहाँ पर ओटीपी हम फिल कर देते हैं। ओटीपी डालने के बाद यहाँ आपको दिख जाएगा वेरीफाई ओटीपी का ऑप्शन, वेरीफाई ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब देखो दोस्त इस तरह से इंटरफेस खुल गया, यहाँ पे सही का निशान आ गया, यानी हमारा सक्सेस हो गया है। और यहाँ पे लिखा है एप्लीकेशन सबमिटेड, जितना भी हमने यहाँ पे केवाईसी किया, जो जो यहाँ पर मांगा गया, हमने जो सब कुछ दिया ना, वो सब कुछ सबमिट हो गया है। और यहाँ पे लिखा है कि तीन से चार दिन के अंदर अंदर आपका demat account खुल जाएगा। तीन से चार दिन का समय लगता है, ये बहुत प्रोसेस से गुजरता है, इसलिए इतना समय लगता है, ठीक। तो तीन से चार दिन में जब आपका demat account खुल जाएगा तब आप upstox demat account में, जैसे upstox demat account जब आप ओपन करेंगे ना तो वहाँ पर मोबाइल नंबर से आप उसमें लॉगिन कर लेना, ठीक। मोबाइल नंबर डालोगे, फिर ओटीपी आएगा, ओटीपी डालोगे तो Upstox एप्लीकेशन आपका खुल जाएगा, बिल्कुल अलग सा इंटरफेस दिखाई देगा, वहाँ पे सारा जैसे कंपनी का शेयर दिखाई देगा, सब कुछ मैं आपको अभी दिखाता हूँ, ठीक। और उसके बाद एक चीज़ का ध्यान रखना, जो हमने स्टार्टिंग में ईमेल आईडी सेलेक्ट किया था ना, ईमेल आईडी, उसी ईमेल आईडी पर आपको टीपिन भेजा जाएगा, आपका जो यूजर नेम है, क्लाइंट आईडी, ये सब कुछ आपको उसी पर भेजा जाएगा, तो उसको ध्यान से देखते रहना, वो डिलीट ना होने पाए, ठीक। वैसे भी वो डिलीट कहाँ होगा, वो तो आपके ईमेल पर आएगा, तो वहाँ पे सुरक्षित रहेगा। ये सब ज़रूरी चीज़ें हैं। वहाँ पे टीपिन आता है ना, जैसे आप जब शेयर खरीदोगे, बेचने जाओगे ना, तो टीपिन मांगता है, तो वो सब ज़रूरी चीज़ें हैं, ठीक। अब हमें करना क्या, हमें पूरा बैक आ जाना है, ठीक। यहाँ पर एग्जिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके हमें पूरा एग्जिट कर देना है। देखो इस तरह से यहाँ पर Upstox का इंटरफेस दिख रहा है। अभी जब आ, मतलब आपका ये अकाउंट खुल जाएगा तो यहाँ पर आप किसी भी कंपनी का शेयर खरीदना हुआ, जैसे यहाँ पर आपको सर्च का ऑप्शन दिखाई देता है ना, सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करो, यहाँ पर जिस भी कंपनी का चाहते हो, देखो यहाँ पर आपको दिख जाता है ऑल स्टॉक, म्यूचुअल फंड, सब कुछ यहाँ पर आपको दिख जाता है। जैसे मान लो मुझे टाटा स्टील कंपनी का शेयर लेना है, तो मैं यहाँ पर डालूंगा टाटा और डाल दूंगा, यहाँ पर देखो आ गया टाटा स्टील, यहाँ पर आप देख सकते हो टाटा लिखा और यहाँ पर टाटा स्टील आ गया। इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप खरीदना चाहते हो तो यहाँ पर बाय वाले ऑप्शन पे क्लिक करके खरीद सकते हो। मैं एग्जांपल दे रहा हूँ। इसी तरह से आप Upstox का यूज करके कर सकते हो। तो मैंने आपको बता दिया कि Upstox में demat account आपको कैसे खोलना है, लेकिन अभी आप इसमें शेयर नहीं खरीद सकते हो, ना ही इसमें आप पैसा ऐड कर सकते हो। जब आपका अकाउंट खुल जाएगा, आपको मैसेज मतलब ईमेल आ जाएगा, तब आप इसमें जो चीज़ करना चाहो वो चीज़ बहुत आसानी से कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ यार ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आओ तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।